Porn addiction यानी कि नंगी फिल्में देखना, ये हमारे सेक्स जीवन को कैसे प्रभावित करती है और इसकी वजह से लाइफ कितनी अफेक्टेड होती है, आप इसको कैसे छोड़ सकते हो और इसका बेस्ट ट्रीटमेंट आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr.Sachin Tomar है और मैं एक homeopathic फिजिशियन हूँ। दिल्ली में मैं प्रैक्टिस करता हूँ और इसके साथ मैं ऑनलाइन कंसल्ट भी करता हूँ। यदि आपको कोई भी परेशानियां हैं तो आप बेहिचक हमारे दिए हुए नंबर पर हमसे कंसल्ट करें। चलिए हम आगे बढ़ते हैं porn addiction के बारे में। देखिए porn addiction है क्या, पहले आप समझते हैं। जब कोई लड़का porn addiction देखता है तो स्टार्टिंग में क्या होता है, उसको बहुत अच्छा फील होता है, लेकिन जैसे जैसे वो porn addiction देखता जाता है उसको अच्छा फील नहीं होता। इसके रिगार्डिंग जब हमारे पास पेशेंट आता है या कॉल आता है तो वो कहते हैं सर स्टार्टिंग में तो बहुत अच्छा महसूस होता था और हमारे लिंग में तनाव आता था, लेकिन जैसे ही हम ये पोर्न देख रहे हैं तो हमारे लिंग में तनाव नहीं आता। देखिए इसके पीछे रीजन क्या है। जब आप शुरुआत में पोर्न देखते हो, ब्लू फिल्में देखते हो, तो स्टार्टिंग में क्या होता है, जो हमारे ब्रेन में एक न्यूरोट्रांसमीटर है जिसका नाम है डोपामाइन, वो रिलीज होता है। कह सकते हैं एक तरह का हैप्पी हार्मोन रिलीज होता है। तो जैसे ही आप पोर्न देखते हो स्टार्टिंग में तो डोपामाइन रिलीज होता है और वो डोपामाइन क्या करता है, हमारे लिंग को में तनाव लाता है। तो जैसे ही आप स्टार्टिंग में पोर्न देखते हो तो डोपामाइन रिलीज हुआ और आपके लिंग में तनाव आया, फिर आपने देखा फिर तनाव आया, लेकिन जैसे जैसे चलता रहता है वो डोपामाइन वो भी तो थक जाता है भैया निकल। मेरे दोस्तों जब बार बार आप एक काम करोगे तो स्टार्टिंग में डोपामाइन रिलीज हुआ, लेकिन जैसे आप उसके हैबिचुअल हुआ तो डोपामाइन रिलीज होना बंद हो गया या कम हो गया। फिर क्या होता है कि आपको इतना मजा भी नहीं आता और जो आपका लिंग में तनाव भी आना बंद हो जाता है। इसके पीछे यही रीजन होता है कि आप लंबे समय से जब हम पोर्न देखते हो या आप पोर्न के एडिक्ट हो जाते हो तो आपके लिंग में तनाव आना बंद हो जाता है। उसके बाद क्या होता है कि आप क्या करते हो, मेडिसिन के पीछे भागते हो कि आई मेरे तो लिंग में तनाव खत्म हो गया है, अब मुझे दवाई खानी है। फिर आपका जो मूड है वो हर समय खराब रहता है, चिड़चिड़ापन रहता है। यदि आपकी शादी हो चुकी है तो आपके पार्टनर के साथ आपका झगड़ा होता है, बच्चों के साथ झगड़ा होता है, घर वालों के साथ झगड़ा होता है। ये इसलिए मैं बता रहा हूँ, कहीं ना कहीं मैं अपने जो डेली जो हमारी रूटीन है क्लिनिक की उसमें मैं देखता हूँ। जब हम क्लिनिक पर पेशेंट की हिस्ट्री लेते हैं तो ये चीजें निकल के आती है कि सर जब से मैं फोन देख रहा हूँ और लिंग में तनाव कम हो गया है तो उसके बाद मुझे ये प्रॉब्लम आनी स्टार्ट हो गई है। तो इसका रीजन क्या हुआ कि आप उस चीज के एडिक्ट हो गए और उसकी वजह से आपकी जो लाइफ साइकिल है वो सारी बिगड़ गई।
कहने का मतलब है आप में चिड़चिड़ापन आ गया और इसकी वजह से जो आपका सेक्स जीवन है वो भी बर्बाद हुआ, क्योंकि इसकी वजह से आपको प्रीमैच्योर इजैकुलेशन होना स्टार्ट हो गया और आपको इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की समस्या हो गई। इसके पीछे रीजन यही है कि आप जो पोर्न देख रहे हो, पोर्न में और जो रियल सेक्स है उसमें जमीन आसमान का अंतर होता है। लेकिन जब आप अपने पार्टनर के साथ सेक्स करते हो तो आप सोचते हो कि मुझे पोर्न जैसा फील हो, लेकिन आप ऐसा फील नहीं करते, क्योंकि उसमें कहीं ना कहीं एक गलत इंफॉर्मेशन दी जाती है, लेकिन जिसको आपका ब्रेन आप उसको एक्सेप्ट करते हो, उसको ही आप रियल में लाइफ में करना चाहते हो, लेकिन ऐसा नहीं होता। तो इसका मतलब क्या, आप अपना जो सेक्स लाइफ है उसको एंजॉय नहीं कर पाते, आपको सेक्स करना अच्छा नहीं लगता, या आपको प्रीमैच्योर इजैकुलेशन हो जाता है, या आपको लिंग में तनाव की कमी होना स्टार्ट हो जाता है। और इसी की वजह से मैंने बहुत से घर टूटते हुए देखे, क्योंकि हमारे पास ढेरों मैसेज आते हैं, ढेरों कॉल आती है, सिर्फ यही कहते हैं कि सर पोर्न की वजह से हमारा जो हमारी वाइफ है वो हमें छोड़ के चली गई, क्योंकि मुझे पोर्न देखने में मजा आता है, लेकिन जो मैं सेक्स करने जाता हूँ तो मुझे मजा नहीं आता। चलिए अब बात करते हैं, मैंने आपको ये बता दिया, अब इसको छोड़े कैसे। मैं आपको कुछ ऐसी ट्रिक्स बताऊंगा, यदि आपने जो ये ट्रिक अपना ली तो आपको देखना एक हफ्ते या पंद्रह दिन में आप पोर्न देखना छोड़ दो। अब बात करते हैं कि आपको छोड़नी क्यों है। देखिए छोड़नी क्यों है मैं आपको बता चुका हूं। इससे मैं आपकी जो लाइफ है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी। मैं लिख के दे सकता हूं, यदि आपने पोर्न नहीं देखना छोड़ा तो आपका देखना आपका जीवन कैसे बर्बाद होगा। और नेक्स्ट आप क्या करोगे, अपना पैसा ही बर्बाद करते रहोगे। अब बात करते हैं कि आप कैसे छोड़े। देखिए इसमें आपको क्या करना है, जहां से आपको पोर्न दिखाई दे रही है, मतलब जो आपके पास सोर्स है, मान के चलिए आपके मोबाइल में मूवी पड़ी हुई है, वे मूवी डिलीट कर दीजिए। या आप इंटरनेट के माध्यम से पोर्न देखते हो तो आप कुछ दिन के लिए इंटरनेट बंद कर दीजिए कि मुझे इंटरनेट देखना ही नहीं। मतलब जो आपके पास किस सोर्स से आपको पोर्न आ रही है वो सोर्स आप बंद कर दीजिए, पहली बात ये। सेकंड, आपको क्या करना है कि अपने आप को इतना लाइफ को इतना बिजी रखना है, अपना जो शेड्यूल है वो बहुत बिजी रखना है। आप चाहे जिम ज्वाइन कर सकते हो या योगा स्टार्ट कर सकते हो, मेडिटेशन सबसे बेस्ट है, इसमें मैं कहूँगा मेडिटेशन सबसे बेस्ट है, या ब्रीथ एक्सरसाइज आती है, या आप कर सकते हो किसी के आप गाइडेंस में, किसी टीचर के गाइडेंस में ब्रीथ एक्सरसाइज आप कर सकते हो। म्यूजिक थेरेपी आप ले सकते हो, कोई म्यूजिक में आप सीख सकते हो। कहने का मतलब है कि आप बुक्स पढ़ सकते हो। कहने का मतलब है आपको अपना टाइम को बिजी रखना है। जब आप बिजी रहोगे तो आपका ध्यान वहां नहीं जाएगा।
और एक अपना जो टारगेट है शॉर्ट इंटरवल में बनाइए। आप मान के चलिए आपने इंटरवल आपने बनाया कि एक हफ्ते का, आपने लिया एक हफ्ते का चैलेंज, एक हफ्ता आपने पोर्न नहीं देखी तो आपको एक हफ्ता बाद में आपको सेलिब्रेट करना है, उसके बाद एक हफ्ता और बढ़ाना है, एक हफ्ता और बढ़ाना है। और मान लीजिए आपने एक महीना या इक्कीस दिन आपने फॉर्मूला अपना लिया तो बाईसवें दिन देखना आपका जो सेक्स लाइफ है वो तो अच्छी हो जाएगी। और जो आपके सिम्टम्स आ रहे हैं, देखिए छोड़ने के बाद बहुत सिम्टम्स आते हैं। जब एकदम आप पोर्न छोड़ोगे तो आपको विड्रोल सिम्टम्स आते हैं, चिड़चिड़ापन आएगा, गुस्सा होगा और भूख नहीं लगती, नींद नहीं आती, ऐसे कुछ सिम्टम्स आते हैं बॉडी में। लेकिन यदि आप जो मैं आपको बता रहा हूँ ये इनके अकॉर्डिंग आप फॉलो करोगे तो आप बिल्कुल इक्कीस दिन मेरे कहने से आप ये रूल फॉलो कर लो। और आप भगवान का नाम लीजिए, मतलब कहने का आप कि रिलीजियस बनिए, आप भगवान, अल्लाह, गॉड, वाहेगुरु, जिसको भी आप धर्म को मानते हो, ज्यादा से ज्यादा भगवान का नाम लीजिए। बहुत से जो हमारे पास लड़के आते हैं, हम जो हिंदू लड़के आते हैं हमारे पास, उनको तो हम ये कहते हैं कि आप दिन में सौ बार ओम गायत्री मंत्र का उच्चारण कीजिए। खाली आपको गायत्री मंत्र का ही उच्चारण करना है। तो ये जब गायत्री मंत्र का उच्चारण करते हैं तो उनका मन उस तरफ जाता ही नहीं। तो मेरा कहने का मतलब है कि आप इन छोटी छोटी बातों को यदि आप ध्यान रखोगे तो आप देखना कि आपका जो porn addiction है ये कैसे छूटता है। और छूटता है, ऐसा नहीं है कि मैं ऐसे ही आपको बता रहा हूं, छूटता है क्योंकि हमने जिसको भी टेक्निक बताई है अपने क्लिनिक पर या फोन पर, तो उसका हंड्रेड परसेंट ये porn addiction है वो छूट जाता है। अब बात करते हैं मेडिसिन की। देखिए इसमें homeopathic मेडिसिन आती है, बहुत अच्छा रिजल्ट है। यदि आपको मेडिसिन ही लेनी है तो आप या तो किसी अपने नज़दीकी homeopathic डॉक्टर है वहां पर कंसल्ट कीजिए, या आप हमसे, हमारे पूरे क्वालिफाइड डॉक्टर हैं उनसे कंसल्ट कर सकते हैं। लेकिन मैं कहूंगा कि आप मेडिसिन मत लें, मेडिसिन लेने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। यदि आपने जो मैंने आपको रूल बताए हैं यदि आप ये फॉलो करोगे तो आपको मेडिसिन की जरूरत नहीं पड़ेगी। और फिर आपको ये सोचना है कि मैं, मैं ये porn addiction क्यों छोड़ूं। पहले आपके माइंड में ये लेना है कि इससे आपकी बॉडी कैसे अफेक्टेड हो रही है। और मैं आपको रियली में बता रहा हूं, यदि आज आपने पोर्न देखना नहीं छोड़ा तो इन फ्यूचर आपको इतना पछताना पड़ेगा कि आप वापस नहीं जा सकते। देखिए इसमें आपका सेक्स जीवन है वो तो बर्बाद हो ही जाएगा, आपका पैसा भी बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि जब आपको प्रीमैच्योर इजेकुलेशन हो जाएगा या इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो जाएगा तो फिर क्या होगा कि आप किसी के पास जाओगे, वहां पर अपना पैसा बर्बाद करोगे और फिर आप चक्कर ही काटते रहोगे, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकलेगा। तो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, हाथ जोड़ के ये विनती है कि ये पोर्न को आज ही देखना छोड़ दीजिए।
आपकी लाइफ बिल्कुल सुधर जाएगी। नहीं तो आप इसके दलदल में यदि आप घुस गए ना, निकलना मुश्किल हो जाएगा। आज अभी इसी वक्त इस वीडियो को देखने के बाद आप बैठकर थोड़ी देर सोचना, मनन करना और मुझे कमेंट में बताना। और एक और बात, यदि आप इसके बारे में बताओगे, यदि आपने कमेंट में डाला कि मैं पोर्न आज से ही छोड़ दूंगा, तो कहीं ना कहीं आपको एक हिम्मत मिलेगी। तो यदि आप पोर्न देखते हो तो मुझे कमेंट में जरूर बताना और वादा करना कि सर मैंने आज से अभी से पोर्न देखना छोड़ दिया है। या जो स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहे हैं वहां पर हमें मैसेज करना, सर मैं कसम खाता हूं, जिसकी भी आप कसम खाना चाहे, कि मैं कसम खाता हूं कि आज के बाद मैं पोर्न नहीं देखूंगा। वीडियो थोड़ी लंबी बन गई, लेकिन मेरा जो यही पर्पज है आपको समझाने का कि आप इस दलदल से निकल जाए। तो मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद। और जाते जाते चैनल भी सब्सक्राइब कर देना। Thank you.